Bappi Lahiri gold man. क्यों सोना पहनते थे बप्पी लहरी? चाय पीने के लिए खरीदा था सोने का टी सेट। बप्पी लहरी ने बॉलीवुड म्यूजिक इंडस्ट्री में बड़ी पारी खेली। उन्होंने अपने करियर में 500 से ज्यादा गानों को कंपोज किया। इंडस्ट्री में ये Bappida के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन गानों के अलावा उन्हें अपनी सोने की ज्वेलरी पहनने और गोल्ड प्रेम के लिए भी जाना जाता था। बॉलीवुड के लेजेंडरी सिंगर और म्यूजिक कंपोजर बप्पी लहरी का उनहत्तर की उम्र में निधन हो गया है। बप्पी लहरी ने मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में अपनी आखिरी सांस ली। इस अस्पताल में बप्पी लहरी को मंगलवार 15 फरवरी की शाम को लाया गया था। तब बप्पी की तबीयत अचानक बिगड़ गई थी। डॉक्टर्स ने उन्हें बचाने की बहुत कोशिश की, लेकिन अफसोस बप्पी ने दुनिया को अलविदा कह दिया। बप्पी लहरी ने बॉलीवुड म्यूजिक इंडस्ट्री में बड़ी पारी खेली। लेकिन आखिर बप्पी लहरी ने सोना पहनना शुरू कब किया और कैसे, आइए इस बारे में हम आपको बताते हैं। क्यों इतना सोना पहनते थे Bappida? बप्पी लहरी ने एक इंटरव्यू में अपने इस राज से पर्दा उठाया था। उन्होंने बताया था कि एक हॉलीवुड आर्टिस्ट की वजह से उन्होंने सोना पहनना शुरू किया था। बप्पी लहरी ने कहा था, मैं हॉलीवुड सिंगर एल्विस प्रेस्ली को काफ़ी पसंद करता था। मैंने देखा था कि वह हमेशा एक सोने की चेन गले में पहना करते थे और मुझे उनका वो अंदाज काफ़ी पसंद आया था। एल्विस प्रेस्ली को ही देखकर बप्पी लहरी ने निर्णय किया था कि वह और ज़्यादा सफल बनकर रहेंगे। साथ ही बप्पी लहरी सोने को अपने लिए लकी भी मानते थे। उनको उतना सोना पहनना चाहते थे जितना वह इंडस्ट्री में सफल हो पाएंगे। वैसे अगर आप सोच रहे हो कि बप्पी लहरी कितना सोना पहनकर चलते थे, तो इसका जवाब भी उन्होंने दिया हुआ है। 2014 में बप्पी लहरी ने चुनाव लड़ा था। उस दौरान उन्होंने इस बात की जानकारी खुद ही दी थी। जानकारी के मुताबिक Bappida के पास सात सौ चौपन ग्राम सोना है और चार दशमलव बासठ ग्राम चांदी। धनतेरस पर बनवाया था सोने का चाय सेट। बप्पी लहरी का गोल्ड प्रेम इतना ज्यादा था कि साल 2021 में धनतेरस के मौके पर उनकी पत्नी ने उन्हें सोने का चाय सेट गिफ्ट किया था। ये Bappida ने इसलिए कहा था क्योंकि उनके पास पहले से सोने की कई सारी अलग-अलग ज्वेलरी थी। बप्पी लहरी ने इस बारे में बताया था कि मैंने पत्नी से धनतेरस पर मेरे लिए सोने का चाय सेट लाने को कहा था। मैंने एक सुंदर चाय सेट को कहीं देखा था और वो मुझे पसंद भी आया था। यही वजह है कि मुझे उन्होंने सोने का चाय सेट दिया है। हम धनतेरस हम धनतेरस के दिन सोना खरीदने को शुभ मानते हैं। हम हर साल इस परंपरा को जारी भी रखते हैं। बप्पी ने साथ में ही बताया था कि उनके पास गोल्ड की ज्वेलरी में सब कुछ है, इसलिए उन्होंने चाय सेट लेना ही सही समझा। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था कि मुझे गोल्ड मैन कहलाने पे गर्व है।
सोना मेरे लिए काफ़ी लकी है। मेरे गाने तब हिट हुए जब मैंने सोना पहनना शुरू किया। बप्पी लहरी को डिस्को डांसर, नमक हलाल, हिम्मत वाला और शराबी जैसी फ़िल्मों में गाने के लिए जाना जाता था। इसके अलावा Bappida ने अरे प्यार कर ले, ऊ लाला जैसे गानों और कई पुराने गानों को रिक्रिएट करने के लिए भी जाना जाता है।